गुड मॉर्निंग बच्चों। बच्चों, आज मैं आप लोगों को हिंदी का टेन चैप्टर पढ़ाने जा रही हूँ, जिसका शीर्षक है बोलती गुफा। बच्चों, इस पाठ में बताया गया है कि किसी खतरे का एहसास होने पर हमें सूझबूझ से काम करना चाहिए। एक बार एक भूखा शेर शिकार की खोज में जंगल में घूम रहा था। घूमते घूमते उसकी भूख बढ़ गई और वह थक गया। अचानक उसे एक गुफा नजर आई। शेर ने सोचा कि इस गुफा में ज़रूर कोई जानवर रहता होगा। अच्छा होगा अगर मैं इस झाड़ी में छिप जाऊँ। ज्यों ही वह निकलेगा मैं उसे दबोच दबोच लूँगा। शेर ने काफ़ी देर तक गुफा के बाहर इंतज़ार किया, मगर कोई भी जानवर वहाँ से बाहर नहीं आया। तब शेर ने सोचा कि लगता है वह जानवर इस समय गुफा में ना होकर कहीं बाहर गया है, इसीलिए मुझे गुफा के अंदर जाकर इसका इंतज़ार करना चाहिए। जैसे ही वह गुफा के अंदर आएगा मैं उसे खा जाऊँगा। ऐसा सोचकर शेर गुफा के अंदर जाकर छिप गया। उस गुफा में एक गीदड़ रहता था। थोड़ी देर बाद वह वापस आया तो उसे गुफा के बाहर किसी के पैरों के निशान दिखाई दिए। उसे यह निशान किसी बड़े एवं खतरनाक जानवर के प्रतीत हुए। उसे किसी खतरे का एहसास हुआ। गीदड़ बहुत चालाक और सयाना था। उसने सोचा कि गुफा में जाने से पहले देखिए मामला क्या है। उसने ज़ोर से गुफा को आवाज़ लगाई, गुफा, ओ गुफा। लेकिन जवाब कौन देता। गीदड़ ने फिर आवाज़ लगाई, अरे मेरी गुफा। बच्चों, एक समय की बात है कि एक भूखा शेर शिकार की खोज में जंगल में घूम रहा था और वह शेर यह है। और यह जब जंगल में घूम रहा था तो घूमते घूमते यह बहुत थक गया और भूख भी इसकी बढ़ गई। तभी इसको अचानक से एक गुफा दिखाई दिया और वह गुफा के पास जाकर झाड़ियों में छुप जाता है और सोचता है कि इस गुफा में कोई ना कोई जानवर रहता होगा और वह जब निकलेगा तो मैं उसको पकड़ कर खा जाऊँगा।
लेकिन बहुत टाइम बीत जाता है और गुफा से कोई जानवर बाहर नहीं आता है। तब शेर के दिमाग में एक उपाय आता है कि हो सकता है कि जानवर जो है गुफा से बाहर चला गया हो, इसीलिए यदि मैं गुफा के अंदर छुप जाऊँ तो जब जानवर आएगा तो मैं उसे खा जाऊँगा। तभी ये एक एक गीदड़ गुफा के पास आता है जो उस गुफा में रहता था। गीदड़ बहुत चालाक था और सयाना था। उसने देखा गुफा के सामने कुछ बड़े जानवर और ख़तरनाक जानवर के पैरों का निशान था और उस निशान को देखकर वह खतरे का एहसास कर लिया और इसीलिए उसने इस खतरे के अनुसार गुफे को ज़ोर ज़ोर से आवाज़ लगाया, गुफा, ओ गुफा। लेकिन गुफा कहीं बोलता है तो गुफा से कोई आवाज़ नहीं आता है। फिर भी गीदड़ जो है आवाज़ लगाता है, बोलता है अरे मेरी गुफा, तू जवाब क्यों नहीं देती? आज तुझे क्या हो गया है? हमेशा तो मेरे लौटने पर तू मेरा स्वागत करती है, आज क्या हो गया है? अगर तूने जवाब न दिया तो मैं किसी दूसरी गुफा में चला जाऊँगा। बच्चों, गीदड़ जो है ज़ोर ज़ोर से गुफे को आवाज़ लगाता है और गुफा से कोई आवाज़ नहीं आता है। फिर भी बोलता है कि गुफा तुम आज आवाज़ क्यों नहीं दे रही है और तुम मेरे लौटने का स्वागत क्यों नहीं कर रही है? और जैसे ही वह यह बात बोलता है कि तुम मेरी स्वागत क्यों नहीं कर रही है और यदि तुम मेरी स्वागत नहीं करोगे तो मैं दूसरी गुफा में चला जाऊँगा। और यह बात सुनकर देखिए कि शेर क्या करता है। गीदड़ की बात सुनकर शेर ने सोचा कि यह गुफा तो बोलकर गीदड़ का स्वागत करती है, आज मेरे यहाँ होने की वजह से शायद डर गई है। अगर गीदड़ का स्वागत नहीं किया तो वह चला जाएगा। ऐसा विचार कर शेर अपनी भारी आवाज़ में ज़ोर से बोला, आओ आओ मेरे दोस्त, तुम्हारा स्वागत है। शेर की आवाज़ सुनकर गीदड़ वहाँ से भाग गया।
बच्चों, जब शेर यह सुना कि ये गीदड़ दूसरी गुफा में चला जाएगा तो शेर को लगा कि यदि गीदड़ दूसरे गुफा में चला जाएगा तो आ, मैं क्या खाऊंगा। तो यह सोचकर उसने निर्णय लिया कि यदि मैं गीदड़ का स्वागत नहीं करूँगा तो सही में वह दूसरे गुफा में चला जाएगा। और इसीलिए शेर ने ज़ोर से आवाज़ लगाया और बोला, आओ आओ मेरे दोस्त, तुम्हारा स्वागत है। और जैसे ही गीदड़ ने शेर का आवाज़ सुना, वह वहाँ से नौ दो ग्यारह हो गया, यानी कि भग गया। और गीदड़ ने अपना जान इस तरह से बचा लिया। बच्चों, हम सभी को भी अपने जीवन में यदि इस तरह की घटनाएँ हों, खतरे का एहसास हो, तो हमें भी बहुत चतुराई के साथ सेव करना चाहिए स्वयं को।